आइस AI का important announcement CA exam number December 22 student के लिए ये announcement important है CA foundation December 22 student के लिए CA intermediate number 22 student के लिए and CA final number 22 student के लिए ये announcement 12 October 2022 यानि कि आज के date का important announcement है announcement देखने के लिए आपको आइस AI के official website प्याना होगा जैसे ही आप लोग official website प्याओगे तो यहाँ पे examination वाला section होगा इस पे आपको click कर देना है इसके बाद आपको number December 22 examination वाला section पे click करना है सबसे उपर में जैसे ही आप लोग वहाँ पे click करोगे सबसे पहले आप scroll down करके थोड़ा सा नीचे आजाओ देख लो कि आज के date का important update है या नहीं डेट यहाँ पे क्या लिखाओ 12 October 2022 यानि कि आज के date का important update है Charter Studies टीम का यही कोशिस रहता है कि जैसे ही कोई update है सबसे पहले आपके पास provide किया जाए इसके लिए आपको करना क्या होगा चैनल को सबस्क्राइब करके all notification बिल दबा दीजिए यह announcement है answer book and attendance register को लेकर के आपके CA exam number 22 December 22 में CA foundation intermediate और final को क्या answer book दिया जाएगा जिस पे आप लोग answer लिखोगे देखो जो लोग exam दे चुकें CA foundation intermediate और final उनके लिए हो सकता यह ज़्यादा important नहों announcement बट जो लोग first time exam दे रहें CA foundation intermediate या final का हो सकता उसके लिए बहुत important यह announcement हो अगर आप answer book पे feel करने में कोई भी mistake करते हो तो ऐसा chances बन जाता है result with held का तो इसलिए ICI ने पहले ही update कर दिया answer book ताकि आप लोग देख लो और एक बार खुझ से भी देख लोगे और practice कर लोगे तो आपको answer book में कोई भी mistake नहीं करोगे exam के time में simple सा बात है correct detail feel करने में कोई भी mistake नहीं करोगे अब इतनी सारे answer book में से आपको exam में कौन-कौन सा answer book मिलेगा ध्यान से बाते को सुन लेना सबसे पहले first point के बार में बात कर लेते हैं first answer book है descriptive plus mcq मतलब ऐसा वो paper होगा जिसमें descriptive के साथ-साथ mcq भी question पूछा जाएगा तो आपके exam में ये answer book दिया जाएगा क्या CA foundation में ऐसा कोई paper होता है कि descriptive और mcq साथ में तो इसका जवाब है बिलकुल भी नहीं अब second answer book section wise descriptive plus mcq दो section में होगा section A में आपको ये answer book मिलेगा और section B में आपको ये second वाला मिलेगा अब ध्यान से सुलेना fourth point के बारे में ऐसा answer book है जिसमें mcq नहीं रहेगा तो यहीं मिलेगा आपको CA foundation paper number one and paper number two के लिए बाकी इससे पहले जो भी था कि वो answer book मिलेगा CA intermediate और CA final student को point number five में लिकावा CA final paper number six simple सा बात है paper number six CA final student को और last point है CA foundation paper number three and paper number four मतलब यह हुआ कि आपको paper number three and paper number four में यह answer book आपको मिलेगा exam में फिल करने के लिए वैसे आप लोग चाहो कोई तो यूटूब चैनल पे बहुत सारा वीडियो एबलेबल उस वीडियो को देख करके सीख सकते हो और charter studies के यूटूब चैनल पे भी वीडियो आ जाएगा फिर से एक बार new वीडियो आएगा कैसे आपको CA foundation intermediate और final का answer भी कोई फिल करना होता है सही तरीका क्या है ताकि आपको exam में कोई भी mistake ना हो इसलिए आप लोग अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बिलता पातीजिए पॉसीवल हो तो इस वीडियो को जरूर सेर कर दीजे CA foundation intermediate और CA final student के साथ जो की December 22 में एक्जाम देने वाले हैं अगर फिर भी कोई additional doubt है तो YouTube comment box open है आपको आपे मुझे पूछ सकते हो जो लोग अनकेडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता चाहे CA foundation intermediate या final का अनकेडमी पे आज से 20% का offer start हो चुका और last date रहेगा 14 October 2022 जिन लोगों को भी सब्सक्रिप्शन लेना तो वो लोग ले सकते हैं इस बीच में सब्सक्रिप्शन लेते समय कोड जरूर यूज करें चार्टर स्टडिस्टें कूपन कोड CA foundation intermediate और CA final का सब्सक्रिप्शन का डारेक लिंक मैं डेस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ अनकेडमी पे start हो रहा है CA intermediate जो की class start हो रहा है 13 October 2022 से जो लोग अगर लेट भी सब्सक्रिप्शन लोग है तो आपको recorded lecture मिल जाएगा अनकेडमी का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले प्ले प्ले इस्टोर से अनकेडमी का लर्निंग डाउनलोड करना है इसके बाद आप जितने भी मंत का सब्सक्रिप्शन लेना चाता है आप इजली ले सकते है बट कोर्श जरूर यूज करें चार्टर स्टेडिस्टेन कूपन कोर्ट और अभी फिलहार 20% का ओफर चल रहा है इस बैसेस का डिरेक्ट लिंक आपको डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सब्सक्रिप्शन लेने में आपको कोई भी एडिशनल डाउट आ रहा है तो गूगल फॉर्म का लिंक आपको डेस्क्रिप्शन में मिल जाएग